बिहार के नवगछिया जिले में बाढ़ से हालात विकट बने हुए हैं और जिधर भी देखिए आपको लगेगा केवल पानी ही पानी उधर नजर आ रहा है। हम दरअसल इस वक्त मौजूद हैं नवगछिया जिले के रंगरा प्रखंड में और रंगरा प्रखंड के सधवा गांव में हम आप इस वक्त आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। और सधवा गांव की तस्वीरें देखिए कि किस तरीके से कोसी का जो पानी है वो पूरे गांव के अलावा आसपास के भी कई गांव में घुस चुका है और दर्जनों गांव जो है वो पूरी तरीके से कहें तो पानी में इस वक्त डूबे हुए हैं और हज़ारों की आबादी जो है वो प्रभावित है। हम जहां पर मौजूद हैं ये इस गांव को जोड़ने वाला मुख्य सड़क मार्ग है और हम जहां पर हैं वहां पर भी आप देख सकते हैं कमर भर पानी है। आगे जाएंगे तो और बताया जा रहा है कि पानी और गहरा है, लेकिन महिलाएं देखें किस तरीके से इसी पानी में जो है जा रही हैं। ज़रूरी कोई भी काम करने के लिए जाना हो तो नाव, क्योंकि यहाँ पर अभी तक बताया गया कि प्रशासन ने नहीं दिया है। सोनी जी, ये बताइए सधवा गांव कब से डूबा हुआ है, कितना दिन हो गया डूबे हुए?
दस दिन।
दस दिन से पानी भरा है?
हाँ, दस दिन से पानी में बुल रहे हैं, घास भूसा गाय माल सब नहीं पे जरा है।
तो सब हर घर में पानी घुस गया है?
हाँ हाँ हाँ, सबके पूरा टोटल ते।
हम्म? इधर आओ बेटा। क्या नाम हो तुम्हारा?
नंदन कुमार।
नंदन, ये बताओ तो दस दिन से सही हालात है तो पानी अभी बढ़ भी रहा है कि कम हो रहा है?
बढ़ रहा है अभी थोड़ा बहुत।
बढ़ ही रहा है।
हाँ।
तो हर साल यही होता है क्या?
हाँ, हर एक साल होता है, हर एक साल।
हम्म? तो कोई सरकारी कोई मदद, कोई प्रशासन का कोई लोग पूछने आता है आप लोग से कि क्या हुआ है, कुछ मदद करने के लिए?
मदद कहाँ?
मदद तऽ वएह कपड़ा लत्ता दै छै आरो अनाज पानि होइ छै दै छै, नहीं तऽ ओहो नहीं दै छै।
तो अभी कोई इस साल कोई आया है कोई मदद करने के लिए?
नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं आया है।
चलिए, ये भी आ रहे हैं बाबा, इधर आइए बाबा। की नाम भेल अपने?
नहीं।
की परेशानी भरल छै?
परेशानी तो आप देखिए रहे परेशानी क्या हो रहा है, आपके नजर में खुद झलक रहा है, तो हम क्या बोलेंगे।
तो ए, जाहिर सी बात है, देख रहे हैं जो स्थानीय लोग बता रहे हैं कि पानी अभी बढ़ ही रहा है और इसीलिए लोगों की समस्या जो है अभी कुछ दिनों तक इसी तरीके से रहेगी। और ये पानी कम होने में लगता है तीन चार महीना लग जाएगा निकलने में।
हाँ हाँ जी हाँ।
तीन चार महीने लग जाएगा इस पानी को निकलने में। तब तक यहाँ के लोगों को इसी तरीके से मुश्किल हालात में जीना पड़ेगा। कैमरा पर्सन दीपक कुमार और सुजीत के साथ रोहित सिंह, रंगरा प्रखंड, नवगछिया, aajtak।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।